रीवेजली के सुहागी पुलिस ने निशा आदिवासी हत्याकान के हत्यारे को गिरफतार कर लिया बताया जारे कि 24 अक्टूबर 2023 को अरहर के खेत में निशा आदिवासी का श्रौ मिला था इसके बाद पुलिस द्वारा निरंतर जाज की जा रही थी क्राइम सीन पर मिले साक्षिवं परिजनों के संदे अनुसार पुलिस ने आरूपी निरंजन रावत को गिरफतार कर लिया उस्ताश के दौरान बड़ा खुलासा हुआ आरूपी ने बताया कि निशा उसकी पुरानी प्रेमी का थी और उसने उससे शादी करने से इंकार कर दिया था जिसके कारण आरूपी ने उसकी हत्या कर दी गटना थी इकीस तारिक को सूचना करता गंगा देवी आदिवासी पचास वर्स थाने में आ करके रिपोर्ट की थी उनकी लड़की निशा आदिवासी जो की मिलने रही थी उसके गुमिनसान दर्च किया गया थाना सोहागी में उसकी बाद उसकी चानवीन की गई जांच की गई और चौवी संदेहियों को उठवाया गया उनसे बातचीत की गई और विद्वत कारवाई से ये पाया गया कि संदेही जो इसका था वो उसका पुराना आशिक था और शादी